अलो फ्रेंड्स कैसे हो आज हम बनाएंगे परवा बेंगन जो बहुत ही टेस्टी बनाएं इसमें मैंने लिए टाइसोग्रम चोटे-चोटे बेंगन इसमें अब हम मसाला भरेंगे इसमें लिया है मैंने तनिया जीरा का मिक्स पावडर, नमक, हल्दी, लाल मिट पावडर, चीनी और एक खास मसाला शांभार मसाला इससे अपका जो परवा बेंगन की सब्जी है बहुत ही टेस्टी बनेगी इसमें थोड़ी हरी मीर्च और अद्रक भी डाली है आप चाय तो इसमें लसुन भी डाल सकते हैं इसे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इसमें हम एक चमत तेल डालाएं मसाले में और सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम बेंगन को बीच में से कट लगा कर इसमें सब मसाला हमें बरना है अब चाहें तो एक या दो कट लगा सकते हैं हमारा सब बेंगन भरके तयार हो गया है अब हम इसका तड़का लगाएंगे मैंने एक पैन में तेल लिया है और इसमें एक चुटकी हींग डाली है तेल गरम होने के बाद हमने सब बेंगन इसमें रख देना है पैन में और गेस के आँच तीमी रखनी है हमने सब बेंगन इसमें रख दिये अब हम इसको कल के आथों से हिलाएंगे कि इसमें पानी अभी नहीं डालना है कि सब मसाले को तेल में अच्छी तरह शिकना है में बेंगन का कलर थोड़ा चेंज होने के बाद इसको हम एक मिनट के लिए ढख देंगे पानी अभी नहीं डालना है एक मिनट के बाद हमें ठकन खोलना है और फिर से सब को अच्छे से मिक्स करना है और इसमें हमें सिर्फ आधी कटोरी पानी डालना है ज्यादा पानी नहीं डालना है अब हम इसको ठकन लगा कर पांच मिनट तक पकने देंगे आज धीमी ही रखनी है और यह जो बाकी मसाला बचा यह भी हमने रखा यह हम अभी नहीं डालना है पांच मीट के बाद हम देख लेंते हैं यह सब अच्छी तरह मिक्स हो गया है अब हम इसको चेक कर लेंगे हमेरा बेंगन अच्छी तरह पक गया है अब बाकी जो मसाला बच्चा था वो टमाटर और अरादनिया उपर से हम डालेंगे और मसाला डालने के बाद सबजी को हिलाना नहीं है ऐसा ही रखना है चम्मच से मसाला फैला देना है और फिर इसको हमें ठक देना है थोड़ी देर के लिए दो-तिन मिनिट के बाद अब इसका ठकन खोल कर हम देख लेंगे देखे कितना अच्छा मसाला इसमें मिक्स हो गया है और इसको बहुत हलके हाथों से अला नहीं वरना बेंगन जो यह तूट जाएंगे इस आप इसके साथ बाजरे का रोटला परठा रोटी या मेथी के थेपले भिखा सकते हैं इसमें सब में यह सबजी बहुत ही अच्छी लगती है इसे थोड़ी दिर ठक कर ठंडा होने देंगे फिर सव करेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत बुले गया आओ जो अच्छा लगती है